नमस्कार मेरा नाव गमेर से रनाव थे और आप देख रहे हैं टैक मोबाड़े यूटूब चैनल साथियो जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा था कि प्राइस क्या है अपने सोलर पैनल की आज के वीडियो में अपन जानने वाले हैं कि आपके घर पर कितना सोलर पैनल लगेगा ये आप खुद घर बेटे कैसे निकाल सकते हैं वैसे मेरे पास दिन में कम से कम 10 से 15 कॉल तो इसी के बारे में आ जाते हैं कि सर ये बताईए कि मेरे घर पर कितना solar panel लगेगा तो देखिए कुछ लोग निकालते हैं यूनिट के इसाफ से कुछ लोग निकालते हैं आपका electricity bill कितना आता है कुछ निकालते हैं कि आपके घर में load क्या-क्या चल रहा है उसके इसाफ से निकालते हैं मैं आपको सीधा-सीधा फंडा बताता हूँ कि अगर आपके यहाँ पर 24 गंटे बिजली आती है यहाँ फिर 20 से 22 गंटे बिजली आती है और 20 से 24 गंटे के तक आप बिजली की खपत करते हैं तो सीधा-सीधा फंडा है कि जितना bill आ रहा है यानि कि एक हजार रुपे अगर आपका बिल आ रहा है तो एक किलो वाट सोलर लगाने की जरूरत है ये गणिते पांच जार रुपे बिल आ रहा है तो पांच किलो वाट सोलर लगाने की जरूरत है 10,000 रुपे बिल आ रहा है तो 10 किलोवाट लगाने की जुरूत है यह एक मैने की बात कर रहा हूँ, दो मैने की नहीं, एक मैने की लेकिन वहाँ पर दिक्कत आती है जहाँ पर 24 गंटे बिजली नहीं रहती वहाँ पर यह आपको गणित नहीं लगाना है कि इतना है आपको गणित क्या लगाना है जितना आपके गर में लोड है मान लिजीए एक AC चल रही है आपके गर में एक AC की बात कर रहा हूँ मैं तो नई जो AC आ रही है वह 1000 से 1200 वाट की है उसके बाद में आपके गर में किलर क्या है, कुलर है, टिवी है और आपकी होल्स की जो मौटर है पानी बनने के लिए 1 HP की उसके बाद में आपका 1 HP का 8 चक्की है तो सीद्धी सीद्धी गिनित लगा नहीं आपको ילו, 1200 वाट की AC है तो एक एव्रेजेन अपन 1000 वाट ले लेते हैं उसके बाद में आपका आटा चक्की है, एक HP की आटा चक्की है, तो हजार वाट ये ले लो, दो हजार हो गया, उसके बाद में आपका होज का मोटर का पानी के लिए मोटर है, एक HP का वो हो गया, यानि कि हजार हजार तीन हजार ये वाट ये हो गया, फिर उसके बाद में छो पंके हैं 100 वाट के पंके 600 वाट यह हो गया 3600 वाट हो गया LED बल्व ज्याज़ा से ज्यादा दस बल्व होगा और क्या ब्रामदे में होगा किचन में होगा अंदर वंदर जहां पर भी 100 वाट यह हो गया से 300 वाट हो गया और उसके बाद में और भी अगर आपके पास फ्रीज वगेरा जितने भी है तो यह आपका लोड यानि कि मैं बताता हूँ आपको चार से साड़े चार हजार वाट ही आपका लोड होता है यानि कि अब आपको solar कितना लगाना है आपको इसमे solar लगाना है 5000 वाट यानि कि 5 किलो वाट तक solar आपको इसमें लगाना पड़ेगा सीधी-सीधी गणी समझ में आगे न मैं आपको वह बाग, गुणा, जोड, बाकी करके कुछ नहीं बता रहा हूँ यानि कि इतने सिस्टम है आपके पास में जहां पर चक्की वगेरा सब कुछ चलाना आपको पांच किलोवाट लगा दीजिए कहीं दिक्कत नहीं आने वाली है चाप कटर मेशिन चलानी है चक्की बंद कर दीजिए मोटर बंद कर दीजिए एक गंटे के लिए चाप कटर मेशिन चला दीजिए चाप कटर मेशिन बंद किए पानी के मोटर चलानी वो सारे बंद किए और इधर यह चला सकते यानि कि एक एवरेज 4-5 किलोवाट जहां पर सोलर सिस्टम लगता है वहाँ पर कहीं किसी भी परकार की दिक्कत नहीं रहती है अब दुसरी बात आती है अगर अगर अपन 4-5 किलोवाट लगा रहे हैं तो उसमें इमर्जेंसी के लिए आप उसमें एक या दो बैटरी भी लगा सकते हैं ये भी सिस्टम होता है एक तो बड़ा इनवर्टर होगा 5 किलोवाट का एक छोटा 1 किलोवाट का इनवर्टर होगा जिसमें आपको दो बैटरी लगानी होगी और दो से तिन पैनल उसमें कनेक्ट करने होंगे तो या फिर ऐसा भी कर सकते हैं आप जैसे नॉर्मल इनवर्टर होता है वैसे इनवर्टर लगा दीजे और उसको चार्ज करने के लिए आप इलेक्टरिसीटी जैसे नॉर्मल इलेक्टरिसीटी यूज करते हैं वैसे ही इसको चार्ज कर लीजे और जैसे ही light जाएगे उससे आप emergency जितने भी light हैं वो आप उस पर connect कर दीजे जैसे kitchen की light हो गई यानि कि खाना बनाते बनाते आपकी घरवाली खाना बना रही है और light चली गई तो भी दिक्कत हो जाती है तो वो उससे connect करवा दीजे आप तो यह सारा बंडा है यानि कि है normal गणित है आपकी कितना solar panel लगाना क्या है वो है वो गेरा बस आप ऐसे निकाल सकते है जितना वाट का जह है उसको आप प्लस करते चाहिए और सीधा सीधा आपको गणित मिल जाती है वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताए और आपके घर क कितना load हुआ है वो comment करके जरूर बताना वीडियो को कर दीजे लाइक और चैनल पर नए है तो subscribe करके साथ में बेल आइकन जनकी गंटी का निशान आ रहा उसे जरूर दबाना मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जय बारत जय किसान वन दे मात्रम